हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं Tata Motors and Tata power के स्टॉक के बारे में। फ्रेंड्स काफ़ी बढ़िया खबरें दोनों स्टॉक के लिए निकल के आ रही है। एंड जिस तरह से आपको देखने को मिलेगा मॉडल ट्रेडिंग के दिन Tata Motors का स्टॉक कर रहा था, TATA POWER का मेन कह सकते हैं मेनली स्टॉक ने भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया करा है। सो फ्रेंड्स और भी बढ़िया खबरें आ चुकी है जो बूस्ट अप कर सकती है इन दोनों स्टॉक्स को। तो एक ने दोस्तों यहाँ पे टाटा स्टील, जो टाटा कंपनी की, टाटा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ की एक देखिए कंपनी है, सब्सिडरी है पूरी अगर आप देखे जाए तो डेफिनेटली फ्रेंड्स ये जो खबर निकल के आई है टाटा स्टील की वो काफ़ी कुछ पॉजिटिव बता सकती है यहाँ से। एंड जो धनतेरस, याद रखिएगा धनतेरस पर रिकॉर्ड बिक्री हुई है, किसकी हुई है ये बताने की ज़रूरत नहीं है, Tata Motors की हुई है। कितनी बिक्री हुई है इसके बारे में फ्रेंड्स इस वीडियो में बात करेंगे। एंड यहाँ पे मंडे यानी एट ऑफ नवंबर का क्या लक्ष्य आपको मान के चलना है, सब कुछ आपको फ्रेंड्स इस वीडियो में पता चलेगा। वीडियो को पूरा ज़रूर आप देखिएगा। फ्रेंड्स चैनल से फर्स्ट टाइम अगर आप जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके एंड चैनल को सब्सक्राइब करके आप ज़रूर जाइएगा। सो फ्रेंड्स अगर बात करता हूँ मुहूर्त ट्रेडिंग के दिन तो स्टॉक ने काफ़ी बढ़िया किया है। 490 के आसपास की क्लोजिंग आपको देखने को मिलेगी। क्लोजिंग थोड़ी सी नीचे है बट ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो 495 रुपीज़ का हाई बनता हुआ देखने को मिला। एंड वो ऊपर के लेवल से थोड़ा बहुत देखिए मार्केट में यहाँ पे कह सकते हैं मुनाफा वसूली है, थोड़ी बहुत ही थी because कोई ज़्यादा तो आप कह नहीं सकते because एक घंटा मिलता है यहाँ पे तो कुछ ज़्यादा देखिए मूव आ नहीं पाता है स्टॉक्स के अंदर। एंड जो मूव आता है वो एक सिग्निफिकेंट ही रहता है। तो ओवरऑल जैसे मैंने कहा कि स्टॉक ने काफ़ी बढ़िया तेज़ी दिखाई, बट अगर आप देखेंगे लास्ट फाइव डेज़ के अंदर तो स्टॉक के अंदर अभी थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन स्टार्ट हो रहा है। थोड़ा बहुत उस लेवल्स के आसपास देखिए स्टॉक आपको कंसोलिडेट करता हुआ देखने को मिल रहा है। देखिए साफ साफ आपको देखने को मिलेगा कि वो बारह रुपये तेरह रुपये के आसपास स्टॉक यहाँ पे आ, कह सकते हैं थोड़ा बढ़ नहीं पा रहा है, थोड़ा बहुत आपको जो मूव दे रहा है वो सिग्निफिकेंट नहीं दे रहा है। यानी फाइव हंड्रेड रुपीज़ याद रखिएगा, फाइव हंड्रेड रुपीज़ का लेवल इसके लिए मेजर रेजिस्टेंस नहीं है। पाँच सौ दस रुपये एक हर्डल है। चलिए इसके बारे में आगे बात करेंगे, लेकिन अभी बात कर लेते हैं वो जो मैंने रिकॉर्ड बिक्री के बारे में कहा था, कितनी बिक्री हुई है ये जान लीजिए। सो फ्रेंड जहां आप देखेंगे दूसरी कंपनीज के सेल्स फॉल हो रहे हैं, वहीं Tata Motors रिपोर्ट कर रहा है 94% rise on Dhanteras. So friend ये काफ़ी बड़ी खबर है। एंड खबर बड़ी क्यों है? Because आपको देखने को मिलेगा एक बड़ा इम्पैक्ट आ सकता है जब कंपनी के आगे के नंबर्स निकल के आएंगे सेल्स के। इस बार के निकल के आ चुके हैं, इस बार भी आपको देखने को मिलेगा। तो Tata Motors ने लीड किया है पूरे मार्केट को in terms of sales. So ये एक और बड़ी बात है। सो, आपको देखने को मिलेगा अभी एक सेमीकंडक्टर्स की शॉर्टेज डेफिनेटली चल रही है, लेकिन उसके बावजूद दोस्तों जो Tata Motors की डिलीवरीज है वो करीबन 94% ग्रो कर गई। ऑटोमोबाइल्स देखिए उन्होंने साफ साफ कहा है कि body by FEDA on Tuesday Term the current festive season the worst in terms of business in a decade for its retail partners across the country as chip shortage impacted supplies in passenger vehicles, creating a huge shortage of electric vehicle in SUV, compact SUV and luxury segment. देखिए फ्रेंड्स, कंपनी के अभी Tata Motors के Q2 के नंबर्स निकल के आए, मेजरली इंपैक्टेड कह सकते हैं कि देखिए क्वार्टर रहता हुआ देखने को मिला, नंबर्स काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं ख़राब आपको आते हुए देखने को मिले, बट मार्केट को पता था इसलिए कोई मेजर रिएक्शन नहीं आया उसका। बट एक दिक्कत क्या आ रही है वो फ्रेंड्स सेमी कंडक्टर्स की दिक्कत आ रही है। एंड साफ साफ इस बार कहा है ऑटोमोबाइल के डीलर्स ने कि ये वाला जो हमारा फेस्टिवल का सीज़न था ये सबसे ख़राब रहा है पिछले 10 साल के अंदर। सो, समझिए कि ख़राब क्यों रहा, because देखिए डिमांड तो आ रही थी, बुकिंग्स तो आ रही थी, बट वो सप्लाई नहीं मिल पा रही थी। इसके कारण फ्रेंड्स कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं कि दिक्कतों का सामना करना पड़ा बहुत सारी ऑटोमेकर्स को। बट Tata Motors ने इस बार बढ़िया क्यों किया, because आपको देखने को मिलेगा अभी जिस तरह से डिलीवरीज आ रही है, जिस तरह से देखिए इनके पास कह सकते हैं बुकिंग्स आ रही है, वो अपने आप में बहुत बढ़िया है। एंड अब लोग समझ के चलिए आप ईवीज के ऊपर शिफ्ट हो रहे हैं तो वो हमारे मार्केट में अभी ज़्यादा इसके लिए ऑप्शन नहीं है, तो लोग Tata Motors को ही पिक करेंगे। ये अपने आप में फ्रेंड्स एक बात है जो होता रहता है। लेकिन सेमीकंडक्टर्स की फ्रेंड जिस तरह से शॉर्टेज कम होगी इस तरह से देखिए कंपनी बढ़िया करेगी, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब वापस से देखिए Tata Motors के ऊपर एक बाय रेटिंग निकल के आई है। सो फ्रेंड देखिए Tata Motors rating buy chip shortage input price cast shadow. तो देखिए यहाँ पे साफ साफ उन्होंने कहा है कि सप्लाई नॉर्मलाइजेशन की as JLR order book strong, domestic business outlook is bright, buy maintain with unchange target price of 550 rupees. तो फ्रेंड्स साढ़े पाँच सौ रुपये के टारगेट के लिए यहाँ पे Tata Motors पे बाय करने की एक रेटिंग दी जा रही है। एंड साफ साफ कहा जा रहा है कि यहाँ पे नॉर्मल सी आती हुई देखने को मिल सकती है। एंड जिस तरह की JLR की ऑर्डर बुक है वो एक बहुत बड़ा पॉजिटिव है Tata Motors के लिए। तो ये सब कुछ अभी आपको जो होता हुआ देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स, समझिए कितना पॉजिटिव है। सो फ्रेंड्स अब बात करते हैं स्टॉक के मंडे के टारगेट के बारे में। देखिए जिस तरह से यहाँ पे स्टॉक ने मूव दिखाया है बढ़िया है, एंड मुझे लगता है कि स्टॉक के अंदर ऐसा कंसोलिडेशन थोड़ा बहुत और मेंटेन रह सकता है और उसके लिए आपको तैयार रहना चाहिए। बट इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स ये कि देखिए पाँच सौ रुपये का लेवल जिस तरह से क्रॉस करेगा, इंपॉर्टेंट ये है कि पाँच सौ दस रुपये के लेवल को कब क्रॉस करेगा। स्टॉक ने लास्ट 3 से 4 बार इस हर्डल को देखिए गया है बट इसको क्रॉस नहीं कर पाया। तो पाँच सौ दस रुपये का लेवल याद रखिएगा फ्रेंड्स एक मेजर हर्डल है, मेजर रेजिस्टेंस है, उसको क्रॉस करेगा तो आप मान के चलिए यहाँ पे नए हाइज बन सकते हैं, फाइव फिफ्टी रुपीज़ का टारगेट यहाँ पे अचीव भी हो सकता है। करना क्या है मंडे को करंट लेवल के आसपास बाय करना है। हो सकता है कि देखिए मंडे को अगर मार्केट बढ़िया रहता है तो ये आपको पाँच सौ रुपये के पार जाता हुआ देखने को मिले। एंड टारगेट रखना है फोर नाइन्टी फाइव का पहला एंड दूसरा पाँच सौ दस रुपये का। ये होंगे मंडे के स्टॉप लॉस विद फोर एटी फाइव। तो ये बात हो गई फ्रेंड्स Tata Motors की। अब बात करते हैं TATA POWER के ऊपर।
सो फ्रेंड्स TATA POWER की बात करें तो देखिए two thirty one point two zero पे क्लोजिंग दिया है, दो रुपये सत्तर पैसे बढ़ता हुआ देखने को मिला है। एंड इंपॉर्टेंट TATA POWER की बात करें तो डेफिनेटली अब स्टॉक एक ऐसे जोन में एंटर कर गया है जहाँ से ढाई सौ रुपये का लेवल बहुत ज़्यादा नज़दीक दिखता है। अगर आप देखेंगे TATA POWER के स्टॉक को तो डेफिनेटली बढ़िया करता हुआ देखने को मिला है। बट इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स ये कि TATA POWER कब यहाँ से 250 के जोन में एंटर करेगा। लेकिन फ्रेंड्स 250 के जोन को एंटर करने के लिए इसके लिए इंपॉर्टेंट ये कि दो सौ पैंतीस रुपये के लेवल को किस प्रकार आपको TATA POWER ब्रेक करता हुआ देखने को मिलेगा, किस प्रकार इस लेवल को ये तोड़ता हुआ देखने को मिलेगा। अगर आप देखेंगे लास्ट कुछ दिनों में तो TATA POWER बढ़िया कर रहा है। लास्ट फाइव डेज में अगर आप देखेंगे तो TATA POWER ने यहाँ पे करीबन दस परसेंट की तेज़ी दिखाई है। एंड लास्ट वन मंथ में स्टॉक में जो आपको प्रॉफिट बुकिंग थी वो ऑलमोस्ट अब आपको वापस से तेज़ी में तब्दील होती हुई देखने को मिल रही है। अब जैसे अपने थंबनेल में देखा था कि टाटा स्टील के साथ फिर करार हुआ है, तो फ्रेंड्स करार की खबर तो पहले ही निकल के आ चुकी थी, लेकिन उसके ऊपर अब फर्दर प्रोसीडिंग्स निकल के आई है। अब क्या है खबर है वो सबसे आप देख लीजिए। सो फ्रेंड्स देख लीजिए पाँच नवंबर की खबर है ये जो कल चार बज के पाँच मिनट पर निकल के आई। तो देखिए यहाँ पे एक साफ साफ देखने को मिलेगा, Tata Steel collaborate with Tata Power to set up forty one M W solar plants in Jharkhand and Odisha. तो देखिए 41 मेगावाट के सेट प्लांट सेटअप करने वाले हैं। ये खबर बेसिकली पहले ही निकल के आ चुकी थी, लेकिन वो जो परचेज एग्रीमेंट था उसके बारे में और भी बहुत सारी जानकारी निकल के आई है। सो फ्रेंड्स टाटा स्टील और TATA POWER दो फ्लैगशिप कंपनीज है टाटा ग्रुप की, ये सब तो आपको पता ही है। लेकिन इस प्रोजेक्ट के तहत होगा क्या? इस प्रोजेक्ट के तहत फ्रेंड्स आपको देखने को मिलेगा पैंतालीस हज़ार दो सौ दस टन का जो सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड इमिशंस होते हैं पर ईयर, उसको देखिए यहाँ पे कम करने की कोशिश की जाएगी और उसको सिर्फ साढ़े दस लाख मेगा टन्स पे रहता हुआ देखने को मिलेगा आने वाले 25 साल के लिए। Because ये जो पूरा एग्रीमेंट है, ये सोलार पावर परचेज एग्रीमेंट, जो परचेज पावर परचेज एग्रीमेंट है, याद रखिएगा ये टोटल 25 ईयर्स का है। इसमें भी देखिए प्रोजेक्ट्स काफ़ी सारे आएंगे, रूफ टॉप्स आएगा, फ्लोटिंग आएगा, ग्राउंड माउंटेड आएगा, सोलर पैनल्स आएगा। एंड याद रखिएगा फ्रेंड्स, अगर आप पूछेंगे ये प्रोजेक्ट किसके लिए मेन है तो वो इंपॉर्टेंटली TATA POWER के लिए, because जो मेनली पावर परचेज है वो TATA POWER ही करता हुआ देखने को मिलता है। एंड डेफिनेटली फ्रेंड्स ये खबर से आपको TATA POWER के अंदर एक जो तेज़ी देखने को मिल रही है उसमें एक मेनली हाथ इसका, इस खबर का भी है। तो देखिए ग्राउंड माउंटेड पीवी है वो इंस्टॉल होगा सोनारी एयरपोर्ट जमशेदपुर पे, फिर कलिंगा नगर में, जो यहाँ पे करीबन nine point one two M W P rooftop PV capacities के साथ और फ्लोटिंग पीवी यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूट हो जाएगा। एस्टिमेटेड एनर्जी जनरेशन जो लग सकता है वो करीबन 602 करोड़ का यहाँ पे पहले साल रहता हुआ देखने को मिल सकता है और पूरे 25 साल के लिए आपको होता हुआ देखने को मिलेगा। तो ये सब कुछ आप अगर आप देखेंगे तो TATA POWER बहुत ज़्यादा फोकस कर रहा है अपने बिजनेस आउटलुक को बढ़ाने के लिए। एंड TATA POWER के साथ अगर आप देखेंगे तो Tata group of companies mainly अगर बात कहूँ तो सब आपको देखने को मिलेगा। अब आपको एक साथ चलते हुए देखने को मिल रहे हैं, बढ़िया काम करते हुए देखने को मिल रहे हैं। एंड फ्रेंड्स अगर बढ़िया काम साथ में होगा तो डेफिनेटली स्टॉक्स तो बढ़िया करेंगे ही करेंगे। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इसके टारगेट के बारे में।
सो क्या अगले हफ्ते आपको टू फिफ्टी रुपीज़ का लेवल आता हुआ देखने को मिलेगा? मेन क्वेश्चन डेफिनेटली आपके मन में होगा। तो अब देखिए इंपॉर्टेंटली क्या हो रहा है TATA POWER के अंदर अगर देखा जाए तो वो जो दो सौ पैंतीस रुपये का हर्डल है, जैसे Tata MOTORS में पाँच सौ दस रुपये का हर्डल है, इसमें दो सौ पैंतीस रुपये का है। ये दो तीन बार दो सौ पैंतीस के ऊपर निकलता है, लेकिन वापस से देखिए मेनली प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है। अब देखिए मेन इम्पैक्ट क्या हुआ अभी अगर आप देखेंगे, पावर जनरेशन कंपनीज के अंदर एक प्रॉफिट बुकिंग से आती हुई देखने को मिली। अब वो प्रॉफिट बुकिंग का शिकार ऐसा तो है नहीं कि देखिए TATA POWER नहीं होगा, होता हुआ देखने को मिला, लेकिन अब फिर अगर आप देखेंगे तो एक हफ्ते के अंदर दस परसेंट की तेज़ी दिखा दी है। तो ऐसा नहीं कि स्टॉक चला नहीं है, लोअर लेवल से शानदार रिकवरी आती हुई देखने को मिली है। जो दो सौ नौ रुपये का लेवल आया था उसके बाद अगर आप देखेंगे तो करीबन दो सौ तैंतीस, दो सौ पैंतीस रुपये तक आपको जाता हुआ देखने को मिला। तो तेज़ी तो हुई है। एंड अब अगर यहाँ पे देखा जाए तो देखिए अगर दो सौ पैंतीस रुपये का लेवल एक बार ब्रेक हो जाएगा तो टू फिफ्टी रुपीज़ का लेवल ये बहुत आसानी से टच कर लेगा। एंड फिर हो सकता है कि नए फिफ्टी टू वीक हाई के टूवर्ड्स आपको स्टॉक जाता हुआ देखने को मिले। करीबन दो सौ पैंसठ रुपये, दो सौ six, to sixty seven rupees का देखिए फिफ्टी टू वीक हाई है। और मुझे लगता है कि मेनली ये ब्रेक बहुत जल्द होगा, तो बने रहना चाहिए। मंडे का टारगेट दो सौ पैंतीस रुपये का होगा with stop loss of two hundred and twenty eight rupees. तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़ो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.